Hello students, welcome to UPCISS O level M4 R5 series का लेक्चर नंबर 14 है और अभी तक हम पिछले वीडियोस में यहाँ पर इन सभी टॉपिक को हमने कंप्लीट कर लिया है। अब बात करते हैं इस वीडियो में वायर्ड एंड वायरलेस मेथडोलॉजी की, जिसमें आज हम इस वीडियो में देखेंगे वायर्ड ट्रांसमिशन मीडियम क्या होता है, कितने टाइप्स के होते हैं और वायरलेस ट्रांसमिशन मीडियम क्या होता है और ये कितने टाइप्स के होते हैं, कैसे काम करते हैं। तो इनके बारे में आज हम इस वीडियो में पूरा डिटेल में कवर करेंगे और बाकी इन सभी टॉपिक को हम पिछले वीडियोज़ में कवर कर चुके हैं। तो बात करते हैं वायर्ड एंड वायरलेस मेथडोलॉजी की। तो देखिए, कोई भी नेटवर्क हो, चाहे नेटवर्क आपका छोटा हो या बड़ा हो, उसे जब एक दूसरे के साथ में कनेक्ट किया जाता है तो उसके लिए हम या तो वायर का यूज करते हैं या फिर वो वायरलेस होता है। बात समझ में आ गई, ठीक है। यानी कि अगर हमें एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में डेटा को शेयर करना है तो किसी ना किसी तरह से उसे कनेक्ट करना पड़ेगा, या वायर के थ्रू या फिर वायरलेस। अगर हम वायरलेस की बात करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर वेव्स का इस्तेमाल किया जाता है और अगर वायर की बात करते हैं तो वो तो फिजिकली वायर होता ही है, जहाँ से सिग्नल हमारा ट्रांसमिट होता है वायर के थ्रू। तो जो हमारा वायर्ड होता है उसे हम बोलते हैं Guided मीडिया। सिंपली जो हमारा वायर्ड होता है, वायर्ड नेटवर्क, वो क्या होता है, Guided मीडिया। और जो वायरलेस होता है उसे हम बोलते हैं Unguided मीडिया। बात समझ में आ गई। सिंपली यहाँ पर नाम से भी आपको पता चल रहा होगा, Guided मीडिया यानी जहाँ पर वायर बिछा हुआ है, ठीक है, और इसमें सिग्नल यहाँ पर गाइड किया गया है, यानी कि सिर्फ इसी वायर के थ्रू ही सिग्नल जा सकता है, तो यहाँ पर गाइड किया गया, तो ये Guided मीडिया यानी कि वायर्ड नेटवर्क हो गया। और Unguided की बात करें यानी कि वायरलेस, जहां पर इन्वायरमेंट में जो हमारी वेव्स हैं वो कहीं से भी ट्रैवल हो सकती हैं, ट्रांसमिट हो सकती हैं, तो वो Unguided मीडिया हो गई। बात समझ में आ गई, यानी कि वायरलेस। तो यहाँ पर हमारे पास जो ट्रांसमिशन मीडिया होते हैं वो मुख्य रूप से टू टाइप के होते हैं, Guided, Unguided, या फिर कहें वायर्ड या वायरलेस। अब जब वायर्ड की बात करते हैं तो अलग अलग टाइप के कई सारे वायर होते हैं जिनकी अपनी अलग अलग विशेषताएं हैं। और वायरलेस में भी बात करें तो जो वेव्स होती हैं वो अलग अलग टाइप की वेव्स होती हैं, उनका अलग फ्रिक्वेंसी रेट होता है। वैसे तो हम फ्रीक्वेंसी के बारे में समझ चुके हैं, लेकिन आज हम इस वीडियो में फ्रीक्वेंसी और हर्ट्स इन सब वर्ड के बारे में भी डिटेल में समझेंगे, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं Guided मीडिया की, जिसमें हमें अलग अलग टाइप के वायर के बारे में समझना है, क्योंकि इतना तो समझ में आ ही गया कि हम वायरलेस या फिर वायर्ड दोनों का इस्तेमाल एक नेटवर्क को बनाने में करते हैं, चाहे वो नेटवर्क छोटा हो या फिर बड़ा हो, ठीक है। तो यहाँ पर वायर के बारे में समझते हैं। वायर हमारे जो होते हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं, twisted pair cable, coaxial cable and fibre optic cable. ये तीनों की अपनी अलग अलग विशेषताएं हैं, कुछ महंगी हैं कुछ सस्ती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर समझते हैं, इनके बारे में पढ़ते हैं कैसे काम करती हैं। सबसे पहले वह ट्रांसमिशन मीडिया जिसमें दो डिवाइसेस के मध्य कनेक्शन फिजिकल मेथड यानी कि केबल या वायर का यूज किया जाता है, उसे वायर्ड ट्रांसमिशन मीडिया या फिर Guided मीडिया कहते हैं। यहाँ पर ये तीन टाइप की केबल होती है, twisted pair cable, coaxial and fibre optic. सबसे पहले बात करते हैं ट्विस्टेड पेयर केबल की। अब यहाँ पर देखिए, आपको बता दें ब्रीफ में, ट्विस्टेड पेयर केबल इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। सबसे पहली चीज़ तो ये सस्ती है, ठीक है, और इसकी स्पीड भी अगर कंपेयर करें coaxial cable fibre optic cable में तो देखिए स्पीड तो कम है ही है, क्योंकि ये सस्ती है तो जाहिर सी बात है कि स्पीड भी इसकी कम होगी। फिर उससे ज़्यादा कोएक्सियल केबल की स्पीड है और महंगी भी है, और सबसे महंगी फाइबर ऑप्टिक केबल है और इसकी स्पीड भी सबसे ज़्यादा है। लेकिन ज़्यादातर इस्तेमाल जो है वो ट्विस्टेड पेयर केबल का ही होता है।
क्योंकि जो हम लोग के घरों में लाइन नेटवर्क बनाया जाता है, यानी कि जो छोटा नेटवर्क होता है, उसके लिए ट्विस्टेड पेयर केबल की जो स्पीड होती है वो सफिशिएंट होती है। मतलब अगर हमें अच्छी खासी स्पीड मिल रही हो ट्विस्टेड पेयर केबल से ही जितनी ज़रूरत है, तो हमें फाइबर ऑप्टिक या कोएक्सियल केबल की क्या ज़रूरत, जब ज़रूरत है तो हम उसको लगाएंगे। बात समझ में आ गई ना। तो जब भी कंप्यूटर का यूज करके कोई भी हम नेटवर्क बनाते हैं लैन नेटवर्क, तो वहाँ पर ज़्यादातर ट्विस्टेड पेयर केबल ही इस्तेमाल की जाती है, ठीक है। ऑफिस में, बैंकों वगैरह में ट्विस्टेड पेयर केबल यूज़ की जाती है। ये दिखती कैसी है, आप यहाँ पर देख, आपने कई बार देखा भी होगा, ये इस तरह से दिखती है। इसे ईथरनेट केबल भी कहा जाता है। इसके अलग अलग टाइप भी आते हैं। इसमें भी, ईथरनेट में भी, यानी कि ये जो ट्विस्टेड पेयर केबल है, ये भी, इसमें भी कई सारी कैटेगरी होती हैं जो महंगी और सस्ती होती हैं, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं कि ये क्या है और कैसे काम करती है। तो डेटा के ट्रांसमिशन के लिए उपयोग में लाया जाने वाला सबसे आसान माध्यम ट्विस्टेड पेयर वायर होता है। इस माध्यम में दो कॉपर वायर के पेयर को लिया जाता है, इन्हें प्लास्टिक कवर की सहायता से इंसुलेट कर दिया जाता है। इसके पश्चात दोनों वायर को आपस में ट्विस्ट कर दिया जाता है। ट्विस्ट का मतलब आपस में उनको घुमा दिया जाता है, मोड़ दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे इस केबल में यहाँ पर आपस में क्या है, ये दोनों मुड़ी हुई है, ठीक है। और इसमें टोटल कितने वायर हैं, एट वायर हैं। और यहाँ पर कितने पेयर बनते हैं, फोर पेयर बनते हैं, एक दो तीन और चार, ठीक है। तो इसी से हमारा जो डेटा होता है वो ट्रांसमिट होता है। अलग अलग वायर के लिए अलग अलग टाइप का डेटा ट्रांसमिशन होता है। इन दोनों वायर को समांतर नहीं रखा जा सकता क्योंकि समांतर रखे जाने पर सिग्नल आपस में मिक्स हो सकते हैं। ट्विस्टेड पेयर में उपयोग में लाया जाने वाला कॉपर वायर सामान्यतः वन एम एम की गोलाई का होता है। इस मीडिया का उपयोग सबसे अधिक टेलीफोन लाइंस में किया जाता है। कंप्यूटर नेटवर्क में यूज में लाया जाने वाला यह मीडिया अनसील्ड ट्विस्टेड पेयर यानी कि यूटीपी भी कहलाता है, ठीक है। इस माध्यम से 10 किलोमीटर के रेंज में डेटा को 1 एमबीपीएस से अधिक की स्पीड पर भेजा जा सकता है। बात समझ में आ गई, ठीक है। एनडब्ल्यू का मतलब यहाँ पर नेटवर्क है। तो ट्विस्टेड पेयर केबल के बारे में आपको यहाँ पर पता चल गया, ठीक है। ज़्यादातर हम इसी का इस्तेमाल करते हैं और ये इस तरह से दिखती है। अब बात करते हैं कोएक्सियल केबल की। देखिए coaxial cable twisted pair cable से स्पीड भी इसकी ज़्यादा है और ये महंगी भी है। लेकिन कोएक्सियल केबल कब यूज़ की जाती है? कोएक्सियल केबल तब यूज़ की जाती है जब हमें वीडियो सिग्नल भेजने होते हैं, ठीक है। ट्विस्टेड पेयर केबल पर अधिक मात्रा में सिग्नल नहीं भेजे जा सकते। यदि वीडियो सिग्नल को ट्रांसमिट करना हो तब ट्विस्टेड पेयर का उपयोग संभव नहीं हो सकता। इस कारण से हैवी सिग्नल को ट्रांसफ़र करने के लिए कोएक्सियल केबल का इस्तेमाल किया जाता है। एक कोएक्सियल केबल में सबसे आंतरिक स्तर पर कॉपर वायर की कोर केबल होती है जिस पर प्लास्टिक मटेरियल का एक आवरण होता है। इस प्लास्टिक मटेरियल एल्युमिनियम की कंडक्टर लेयर होती है जो जालीदार रूप में रहती है। यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है, इस तरह से होती है। इस जालीदार कंडक्टर प्लास्टिक मटेरियल का कवर रहता है। कोएक्सियल केबल का अधिकतम उपयोग cable TV network, CCTV cable में किया जाता है, यानी कि जहां पर हमें आ, खास करके वीडियो ट्रांसमिट करना होता है वहां पर इसका यूज करते हैं। सीसीटीवी में भी हमें जो ट्रांसमिशन चाहिए होता है वो वीडियो ही ट्रांसमिट करना होता है, ठीक है, या केबल टीवी नेटवर्क हो गया, डिश टीवी वगैरह आपने देखा होगा, इस तरह से कोएक्सियल केबल ही यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो I think यहाँ पर आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो कोएक्सियल केबल हो गया। फिर बात करते हैं फाइबर ऑप्टिक केबल की। तो अगर हम बात करें वायर्ड ट्रांसमिशन मीडियम यानी कि गाइडेड मीडियम की, तो सबसे फास्ट स्पीड जो होती है वो फाइबर ऑप्टिक की होती है, ठीक है, फाइबर ऑप्टिक केबल, क्योंकि इसमें जो डेटा ट्रांसमिट होता है वो लाइट की स्पीड से ट्रांसमिट होता है, यानी कि प्रकाश की गति से डेटा ट्रांसमिट होता है, ठीक है। तो इसलिए जो बड़े नेटवर्क होते हैं, यानी कि जो आपके सिटीज़ वगैरह में जो टावर होते हैं, ठीक है, टावर जब एक दूसरे से कनेक्ट होता है, ये तो आपको पता ही है, हमने इंटरनेट में पढ़ा है कि जितने भी टावर होते हैं, यानी कि एक तरह से राउटर का वो काम करते हैं, तो जो टावर होते हैं वो एक दूसरे के साथ किसके साथ कनेक्ट होते हैं, फाइबर ऑप्टिक केबल के साथ में कनेक्ट होते हैं। और जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन हम लोग के घर में होता है तो वो भी सीधा टावर से ही एक वायर ऐसे समझ सकते हैं निकल करके आता है और हमारे घर तक सीधा आता है, यानी टावर से हमारे घर तक सीधा एक फाइबर ऑप्टिक केबल ही आता है। अगर आप ब्रॉडबैंड कनेक्शन वगैरह लेते हैं या आपके घर में है तो आपको पता होगा। बात समझ में आ गई। फिर जब ब्रॉडबैंड कनेक्शन एक फाइबर ऑप्टिक केबल की मदद से हमारे राउटर तक आ जाता है, जो घर में राउटर लगा है वहाँ तक नेटवर्क आ जाता है, फिर उस राउटर के आगे अगर हमें किसी कंप्यूटर या लैपटॉप में नेटवर्क केबल के थ्रू ले जाना हो तो हम वहाँ पर ईथरनेट केबल का यूज़ करते हैं या फिर वाईफाई का भी इस्तेमाल करते हैं राउटर से अपने फ़ोन या लैपटॉप को कनेक्ट करने के लिए। बात समझ में आ गई, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर फाइबर ऑप्टिक की बात करते हैं। फाइबर ऑप्टिक एक ऐसा माध्यम है जिसमें डिजिटल डेटा को प्रकाश की गति से ट्रांसमिट किया जाता है। यहाँ डेटा को जीरो और वन के सिग्नल के रूप में भेजना बहुत आसान होता है। यहाँ पर डेट यहाँ पर बाई मिस्टेक हो गया, यहाँ पर डेटा होगा, ठीक है। यह डेटा को जीरो और वन सिग्नल के रूप में भेजना बहुत आसान होता है, क्योंकि जब सिग्नल के रूप में लाइट भेजी जाए तो उसका मतलब वन और जब ना भेजी जाए उसका मतलब जीरो। फाइबर ऑप्टिक केबल को डेटा भेजने का सबसे तेज माध्यम माना जाता है, ठीक है। हमने आपको बताया था कि फाइबर ऑप्टिक केबल में डेटा जो है वो काफ़ी स्पीड से ट्रैवल होता है, यानी कि ट्रांसमिट होता है और सबसे फास्ट है। यहाँ पर कुछ की एलिमेंट बताए गए हैं जो कि फाइबर ऑप्टिक केबल से रिलेटेड है। सबसे पहले लाइट सोर्स। लाइट सोर्स यह एक विशेष प्रकार की फ्रीक्वेंसी पर किसी सोर्स के माध्यम से प्रकाश की किरण उत्पन्न की जाती है। फ्रीक्वेंसी क्या है तो अभी इसके बारे में हम जब वायरलेस के बारे में पढ़ेंगे तो फ्रीक्वेंसी देख लेंगे। फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि जो लाइट सोर्स है यानी कि जो प्रकाश है जो हम लोग को नॉर्मली दिखाई देता है, उजाला है, दिन है, ठीक है, या एलईडी बल्ब ऑन है, ठीक है, तो वो जो लाइट दिखाई दे रही है एक्चुअली में वो भी क्या होती है, वेव होती है। वो क्या होती है, वेव होती है, जो कि विजिबल वेव होती है, जो हमें दिखाई देती है। और जो radio waves होती हैं, जो अदर वेव्स होती हैं, वो हमें दिखाई नहीं देती। जो दिखाई देती हैं वो विजिबल वेव्स के अंतर्गत आती हैं और उसी में से होता है लाइट सोर्स। और जो आपके कलर होते हैं, जैसे रेड कलर हो गया, ग्रीन कलर, ब्लू कलर, या जो भी आपको कलर दिखाई देते हैं, उनकी जो फ्रिक्वेंसी होती है वो अलग अलग होती है। इस वजह से हमें जो कलर्स हैं वो अलग अलग दिखाई देते हैं। बात समझ में आ गई? ये थोड़ा टेक्निकल चीज़ें हैं, ये अलग टॉपिक है। फिलहाल यहाँ पर आपको इतना पता होना चाहिए कि जो लाइट जो हमें दिखाई देती है वो भी एक टाइप की क्या होती है, वेव होती है, जो कि विजिबल वेव के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो ये लाइट सोर्स की बात हो गई। फिर फाइबर मीडिया, फाइबर मीडिया यानी कि ग्लास की बात की जा रही है, ठीक है। तो सोर्स द्वारा उत्पन्न की गई प्रकाश की किरण को लंबी दूरी तक ट्रांसमिट करने के लिए लचीले ग्लास मटेरियल की ट्यूब की आंतरिक सतह ग्लास के समान स्मूथ होती है, परंतु ऊपरी सतह को खुदरा कर दिया जाता है, यानी खुरदुरा कर दिया जाता है, जिससे जब भी सोर्स द्वारा प्रकाश की किरण भेजी जाती है वह ट्यूब से बाहर ट्रांसमिट नहीं हो पाती। जब भी सोर्स द्वारा प्रकाश की किरण भेजी जाती है वह ट्यूब के आंतरिक सतह से परिवर्तित होकर ट्रांसमिट होती रहती है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर फाइबर मीडिया का मतलब यहाँ पर ग्लास की बात की जा रही है, जो आपकी केबल होती है, जाहिर सी बात है उसमें फाइबर का यूज किया जाता है ग्लास का, ठीक है। तो वहाँ पर एक ग्लास का इस तरह से वायर होता है और उसी के अंदर हमारा जो लाइट सोर्स होता है, ठीक है, लाइट सोर्स इस तरह से ट्रेवल होता चलता है, ठीक है। इस तरह से क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये रिफ्लेक्ट होती है लाइट। आपको पता है कि अगर आप किसी मिरर पर यानी ग्लास पर इस तरह से लाइट फोकस करेंगे तो लाइट क्या होगी, यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगी, यानी कि उसका अगर इस तरह से यहाँ पर फोकस जा रहा है तो वो वापस से फोकस रिफ्लेक्ट होगा किसी भी एंगल में, जिस एंगल में आपने लगाया होगा। बात समझ में आई थिंक आ रही होगी, ठीक है। तो ये क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा। तो रिफ्लेक्ट होते होते ये सिग्नल जो है वो आगे की तरफ बढ़ता रहता है, ठीक है। तो ये हो गई फाइबर मीडिया की बात। फिर यहाँ पर है डिटेक्टर। डिटेक्टर क्या करता है कि लाइट सोर्स जो यहाँ से फाइबर मीडिया के अंदर छोड़ी गई है, डिटेक्टर जो है वो डिटेक्ट करता है लाइट को, और ये एक फोटो डिटेक्टर होता है, ठीक है, जो कि जीरो और वन को डिटेक्ट करता है और डेटा में कन्वर्ट कर देता है। यानी कि जब इसे लाइट मिलती है तो उसे वन मानता है और जब नहीं मिलती है तो उसे जीरो मानता है, और इस तरह से डेटा जो हमारा होता है वो वन और जीरो के फॉर्म में यहाँ पर रिसीव हो जाता है, डिकोड हो जाता है, ठीक है। और जब यहाँ से लाइट भेजी जाती है तो वहाँ पर लाइट जब भेजी जाती है तो इसका मतलब वन, और जब नहीं भेजी जाती है इसका मतलब जीरो है, ठीक है। तो आई थिंक यहाँ पर आप बात समझ गए होंगे। तो फाइबर मीडिया यहाँ पर हो गई। तो यहाँ पर फाइबर ऑप्टिक केबल को भी हमने क्लियर कर लिया। ये इस तरह से दिखती है, यहाँ पर आप देखेंगे बहुत ही पतले वायर होते हैं, ठीक है। चलिए, तो वायर्ड ट्रांसमिशन मीडियम आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं वायरलेस ट्रांसमिशन मीडियम की, यानी कि Unguided Media, ठीक है। तो कम्युनिकेशन के लिए सभी स्थानों पर फिजिकल कनेक्शन बना पाना संभव नहीं है। फिजिकल कनेक्शन का मतलब हर जगह वायर बिछा दें ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसी कारण से एयर में ऐसी तरंगों का उपयोग किया जाता है, यानी ऐसी वेव्स का यूज किया जाता है जिससे हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के नाम से जानते हैं, जो वातावरण में सिग्नल को बिना किसी नुकसान के एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचा सकें। यह माध्यम Unguided या फिर वायरलेस कहलाता है। बात समझ में आ गई, इतना क्लियर हो गया। वायरलेस मीडिया के रूप में सबसे पहले radio waves का उपयोग किया जाता है। रेडियो वेव सामान्यतः सेलुलर रेडियो वेव सामान्यतः सेलुलर वेव होती हैं जो किसी भी दिशा में प्रसारित की जा सकती हैं। इस कम्युनिकेशन का सबसे मुख्य एडवांटेज यह है कि इससे मिलने वाले सिग्नल को अनलिमिटेड संख्या में यूजर के द्वारा एक्सेस किया जा सकता है, परंतु इस माध्यम से डेटा के लॉस होने की संभावना सबसे अधिक होती है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं थोड़ा सा वायर्ड और वायरलेस के कंपैरिजन में। देखिए, अगर हम वायर्ड की बात करें तो वायर्ड जो नेटवर्क होता है वो वायरलेस से कई गुना अच्छा होता है। पहली चीज़, वायर्ड की जो स्पीड होती है वो हमेशा वायरलेस से क्या होती है, फास्ट होती है। दूसरी चीज़, वायर्ड जो नेटवर्क होता है इसमें डेटा लॉस होने की संभावना बहुत ही कम होती है, जबकि वायरलेस में डेटा लॉस होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा होती है। और बात करें अगर वायरलेस की, तो वायरलेस में डेटा चोरी होने या हैक होने का डर रहता है, जबकि वायर्ड में इतनी जल्दी कोई डेटा चोरी या फिर हैक नहीं कर सकता। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे एक आपका लैपटॉप है या कंप्यूटर है, दूसरे लैपटॉप या कंप्यूटर से 500 मीटर की रेंज में जुड़ा हुआ है वायर के थ्रू, ठीक है, और वायर के थ्रू यहाँ पर डेटा ट्रांसमिट हो रहा है। तो अब अगर इस नेटवर्क को किसी को हैक करना है तो उसके लिए जो हमारा वायर का यहाँ पर कनेक्शन है उसे यहाँ पर फिजिकली यहाँ पर आना पड़ेगा और इसे तोड़ करके इसके बीच में घुसना पड़ेगा। बात समझ में आ गई, तभी वो डेटा को, उसे डेटा मिल सकता है। लेकिन जब बात वायरलेस की होती है तो अगर इन्हीं दो डिवाइसेस के बीच में वायरलेस कम्युनिकेशन होगा तो वो बीच में उस सिग्नल को ट्रैक कर सकता है और उसे डिकोड कर सकता है। बात समझ में आ गई। तो इसलिए वायरलेस में ये इसके नुकसान है। लेकिन सब यहाँ पर देखिए नुकसान तो वायरलेस के कई हैं, लेकिन इसका जो एक बेनिफिट है वो सबसे बड़ा है। तो ये देखा जाता है, देखिए हर चीज़ के नुकसान और फ़ायदे होते हैं, लेकिन ये देखा जाता है कि उसका फ़ायदा क्या है। तो यहाँ पर वायरलेस के फ़ायदा यही है कि हर जगह फिजिकल कनेक्शन नहीं बनाया जा सकता, इसलिए वायरलेस यूज़ किया जाता है, ठीक है। और अगर हर जगह फिजिकल कनेक्शन तो फिर उसके लिए हर घर में एक एक वायर पहुँचाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है कि वायरलेस यानी कि रेडियो वेव सिग्नल का इस्तेमाल किया जाता है डेटा को सेंड करने के लिए। फिर यहाँ पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बारे में, क्योंकि जब वायरलेस की बात करते हैं तो सारा खेल जो है वो वेव्स का ही है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर इसको समझते हैं पहले। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स अपने साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी को कैरी करती हैं स्पेस के माध्यम से। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में gamma rays, X ray, ultraviolet rays, visible light, infrared rays, micro rays, radio waves, ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, अब यहाँ पर देखिए जितनी अलग अलग टाइप की वेव्स हैं ये होती वेव्स ही हैं, लेकिन इनकी जो अलग अलग फ्रीक्वेंसी और स्पीड होती है इस वजह से इनको डिवाइड कर दिया गया है, ठीक है। तो यूजुअली radio waves का इस्तेमाल करते हैं हम वायरलेस कम्युनिकेशन में। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा नीचे डायग्राम में समझाया गया है। तो देखिए जो हमारी वेव्स होती हैं, ठीक है, कोई भी वेव हो, चाहे वो रेडियो वेव हो या इंफ्रारेड हो या विजिबल या फिर अल्ट्रावायलेट या एक्सरे या फिर गामा रेज, वो रेज होती हैं। रेज कहें या फिर वेव कहें एक ही बात है, ठीक है, रेज या फिर वेव एक ही बात है, ध्यान से समझ लेना इस बात को। तो यहाँ पर इनकी अलग अलग फ्रीक्वेंसी होती है। फ्रीक्वेंसी का मतलब आप इसको स्पीड से भी समझ सकते हैं। जैसे जो radio waves होती है इसकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी लो होती है कंपेयर करें अगर इनसे, ठीक है, तो radio waves की फ्रीक्वेंसी लो होती है, ये radio waves के अंतर्गत आती हैं। अब जैसे जैसे उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाती है फिर वो इंफ्रारेड और ज़्यादा फ्रीक्वेंसी बढ़ती है तो विजिबल लाइट के अंतर्गत आ जाती हैं, और जो विजिबल लाइट होती है वो हमें दिखाई देती हैं अलग अलग कलर में या फिर अलग अलग कलर का कॉम्बिनेशन होता है विजिबल वेव्स का, ठीक है। और अल्ट्रावायलेट वेव हो गई, फिर एक्सरे हो गई, एक्सरे जो कि एक्सरे में दिखाई देती हैं, गामा रेज हो गई, ठीक है। तो सबसे खतरनाक यहाँ पर क्या होती हैं, गामा रेज या फिर कॉस्मिक रेज। यहाँ पर आगे दूसरे डायग्राम में पढ़ेंगे, गामा रेज और कॉस्मिक रेज जो होती हैं सबसे खतरनाक होती हैं, ठीक है। बाकी जो radio waves होती हैं इसकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी लो होती है। यहाँ पर आप दूसरे डायग्राम में देखेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा और डीपली बताया गया है। यहाँ पर टेन हर्ट्ज से लेकर के और लगभग 10 किलो हर्ट्स तक जो होती हैं वो वेरी लो फ्रीक्वेंसी के अंतर्गत आती हैं। वीएलएफ का मतलब वेरी लो फ्रीक्वेंसी। अब थोड़ा सा इसके बारे में समझ लेते हैं कि फ्रीक्वेंसी क्या है, फिर आगे बढ़ते हैं ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर हमारे पास एक डायग्राम है, ठीक है। तो देखिए जो भी वेव्स होती हैं वो कोई भी वेव हो, जितनी भी हमने पढ़ी हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो है, तो उसका जो वेव होता है वो वेव इस तरह से ट्रैवल होता है एनवायरनमेंट में, वायरलेस तरीके से इस तरह से ट्रैवल होता है। ये चीज़ क्लियर हो गई आपकी, कोई भी वेव हो, ठीक है, चाहे वो आपको दिखाई दे रही हो यानी विजिबल हो, इंफ्रारेड हो, रेडियो वेव हो, गामा रेज हो, कोई भी। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो आपकी वेव होती हैं तो वो एक सेकंड में कितनी बार ऊपर और नीचे हो रही हैं, इसी से हमें पता चलता है उसकी फ्रीक्वेंसी, ठीक है। और फ्रीक्वेंसी को मेज़र करने की जो यूनिट है वो होती है हर्ट्स। बात समझ में आ गई। जिस तरीके से मेमोरी को मेज़र करने की यूनिट क्या होती है, एमबी और जीबी होती है, उसी तरीके से अगर हमें फ्रीक्वेंसी को मेजर करना हो तो उसकी यूनिट होती है हर्ट्स। अब फ्रीक्वेंसी क्या होती है तो इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। अब फ्रीक्वेंसी क्या होती है तो देखिए जो हमारी वेव होती है, ठीक है, वो एक सेकंड में कितनी बार ऊपर नीचे हो रही है तो वही डिपेंड करता है कि उसकी फ्रीक्वेंसी हाई है या फिर उसकी फ्रीक्वेंसी लो है। तो यहाँ पर आप ये जो वेव देखेंगे इसकी फ्रीक्वेंसी यहाँ पर पता करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये वेव स्टार्ट हुई, ठीक है, यहाँ पर ये वेव ट्रांसमिट होना स्टार्ट हुई और ये पूरा ऊपर जा करके फिर नीचे से ऊपर आई, तो यहाँ तक ये हमारा बना एक साइकिल। बात समझ में आ गई। यहाँ से यहाँ तक क्या हुआ, एक साइकिल। तो ये एक साइकिल अगर एक सेकंड में कोई ऐसी वेव है जो एक सेकंड में सिर्फ एक ही बार ऊपर और नीचे हो सकती है, तो यहाँ पर इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हुई, वन हर्ट्ज। बात समझ में आ गई। इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हुई, वन हर्ट्ज। ये फ्रीक्वेंसी हो गई, ऊपर हुआ और वेव नीचे हुआ, यानी एक बार ऊपर और नीचे हुआ तो एक साइकिल कंप्लीट हुआ और यहाँ पर यह हमारी बनी वन हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी। क्लियर है, वन हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी। फिर अगर उसी सेकंड में एक बार और ऊपर से नीचे हुई तो ये बन गई हमारी यहाँ पर टू हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर सेकंड। यहाँ पर सेकंड की बात कर रहे हैं, तो अगर एक सेकंड में इसी तरह से यहाँ पर ये तीन और एक बार ऊपर और नीचे ये चार, यानी कि एक सेकंड में अगर चार बार जो हमारी वेव है वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे हुई है तो यहाँ पर ये क्या कहलाएगा, यहाँ पर ये कहलाएगा फोर हर्ट्ज पर सेकेंड। ठीक है, फोर हर्ट्ज पर सेकेंड है इस वेव की फ्रीक्वेंसी। बात समझ में आ गई। तो I think यहाँ पर आपको वेव, हर्ट्स और फ्रीक्वेंसी तीनों के बारे में क्लियर हो गया होगा। ठीक है, ये हमारी क्या है, ये हमारी वेव है और ये वेव एक सेकंड में कितनी बार ऊपर नीचे हुई है ये डिफाइन करता है फ्रीक्वेंसी को, और फ्रीक्वेंसी को मेजर करने की यूनिट है हर्ट्स। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि जो हमारी ये वेव है इसकी स्पीड कितनी है, फोर हर्ट्स पर सेकेंड। ठीक है, इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, फोर हर्ट्स पर सेकेंड। स्पीड क्या है, फ्रीक्वेंसी क्या है, I think यहाँ पर आपको ये क्लियर हो गया होगा। बाकी लो फ्रीक्वेंसी हाई फ्रीक्वेंसी इसका भी एक डायग्राम है, आपको दिखा देते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ से प्रेशर का मतलब यहाँ से जो हमारी वेव है वो छोड़ी गई और यहाँ पर वेव छोड़ी गई और फिर यहाँ पर पहुंची। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक सेकंड में कई बार ये जो है वेव ऊपर नीचे ऊपर नीचे हुई, तो इसका मतलब इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, हाई है अगर कंपेयर करें इससे तो, और यहाँ पर इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, लो है। तो अगर फ्रीक्वेंसी लो होगी तो डेटा ट्रांसमिशन स्पीड भी कम होगी और फ्रीक्वेंसी अगर हाई होगी तो डेटा ट्रांसमिशन स्पीड भी ज़्यादा होगी। बात समझ में आ गई। चलिए, तो ये चीज़ क्लियर हो गई।
और यहाँ पर अगर बात करें हर्ट्स की तो hertz, mega hertz, kilo hertz, इसकी यहाँ पर ये यूनिट दी गई है, आप इसको देख के समझ सकते हैं। टेन की पावर वन यानी कि जब टेन हर्ट्स होता है तो टेन हर्ट्स को देखिए, वन हर्ट्स क्या होता है आपको बता दिया, वन हर्ट्स यानी वेव ऊपर गई और नीचे आई, तो ये क्या हो गया आपका वन हर्ट्स। यहाँ से देखिए वेव ऊपर गई और ये इस तरह से, तो ये क्या हुआ वन हर्ट्स। और अगर इसी तरह से एक सेकंड में ये चार बार ऊपर नीचे हुआ तो फोर हर्ट्स, और एक सेकंड में अगर टेन टाइम हुआ तो क्या हो गया टेन हर्ट्स, और टेन हर्ट्स को क्या बोला जाता है डेका हर्ट्स। और इस तरह से टेन की पावर टू यानी कि हंड्रेड हर्ट्स होता है तो क्या बोला जाएगा हेक्टो हर्ट्स, ठीक है। और इसी तरह से टेन की पावर थ्री यानी कि वन थाउजेंड, तो वन थाउजेंड हर्ट्स होगा तो क्या बोला जाएगा किलो हर्ट्स, और बाकी आगे आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी, इसके बारे में वैसे हम बता चुके हैं अपने पिछले वीडियोज़ में। तो फ्रीक्वेंसी हर्ट्स ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। चलिए तो अब यहाँ पर थोड़ा सा आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर क्या है टेन हर्ट्स। टेन हर्ट्स का मतलब यहाँ पर यह है कि जो हमारी वेव है वो एक सेकेंड में, ठीक है, एक सेकेंड में दस बार यानी ऊपर नीचे ऊपर नीचे कितनी बार हो रही है दस बार, तो उसे रखा जाता है यहाँ पर वेरी लो फ्रीक्वेंसी में, वी एल एफ यानी कि वेरी लो फ्रीक्वेंसी। तो टेन हर्ट्स से लेकर के लगभग टेन किलो हर्ट्स तक की जो फ्रीक्वेंसी होती है उसे वीएलएफ में रखा जाता है। फिर आगे क्या होता है low frequency LF, low frequency MF यानी मीडियम फ्रीक्वेंसी, एचएफ यानी हाई फ्रीक्वेंसी, और वीएचएफ यानी कि वेरी हाई फ्रीक्वेंसी, और यूएचएफ यानी कि ultra high frequency, SHF यानी कि सुपर हाई फ्रीक्वेंसी, और ईएचएफ यानी कि extremely high frequency. I think यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा। और ये यहाँ से लेकर के यानी टेन हर्ट्स से लेकर के और लगभग 300 गीगा हर्ट्स तक, ठीक है, 300 गीगा हर्ट्स तक, 300 गीगा हर्ट्स तक ये आता है आपका radio waves के अंतर्गत। ये पूरा किस में आता है लगभग radio waves में। बात समझ में आ गई। फिर इसके आगे हमारा स्टार्ट होता है इंफ्रारेड। इंफ्रारेड की जो फ्रीक्वेंसी होती है बहुत ज़्यादा हाई होती है, वन टेरा हर्ट्स होती है। फिर विजिबल लाइट की जो होती है वो उससे भी ज़्यादा होती है। फिर अल्ट्रावायलेट और एक्सरे, गामा रेस और कॉस्मिक रेस। बात समझ में आ गई। इसे आप थोड़ा सा डिटेल में भी पढ़ सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहें तो। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। तो हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या फिर कहें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के बारे में थोड़ा सा समझ लिया है। तो अब यहाँ पर हमें radio waves या फिर micro waves को समझने में दिक्कत नहीं होगी। तो जब हम बात करते हैं radio waves की तो ये क्या है, एक टाइप की वेव्स ही हैं जिनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो क्या होती है, तीन किलो हर्ट्ज से लेकर के तीन सौ गीगा हर्ट्ज की इनकी फ्रीक्वेंसी होती है। मतलब इस रेंज में radio waves आती हैं। अब radio waves का इस्तेमाल वायरलेस कम्युनिकेशन के लिए होता है सिंपली, ठीक है। और यहाँ पर इनका इस्तेमाल वायरलेस कम्युनिकेशन में इसलिए होता है क्योंकि इनकी एक खास विशेषता यह है कि ये आसानी से किसी भी ऑब्जेक्ट में पेनिट्रेट हो सकते हैं, ठीक है। यानी कि पेनिट्रेट का मतलब ये हुआ कि कोई भी ऑब्जेक्ट हो, जैसे एग्जांपल के लिए मान लेते हैं कि आप एक रूम में बैठे हैं और यहाँ पर रूम का दरवाज़ा लगा हुआ है और रूम पूरी तरीके से क्लोज है। ध्यान से समझना, रूम क्या है, पूरी तरीके से क्लोज है, और यहाँ पर एक दूसरा रूम है जो भी पूरी तरीके से क्लोज है, यानी यहाँ पर दीवार वगैरह उठी हुई है, दीवार है बीच में, ठीक है। तो अगर यहाँ से सिग्नल radio waves ट्रांसमिट किया जाएगा तो वो दोनों दीवारों को यहाँ पर क्रॉस करता हुआ रेडियो वेव सिग्नल दूसरी साइड में पहुंच जाएगा। हालांकि उसे दिक्कत होगी, उसकी स्पीड में गिरावट आएगी, लेकिन फिर भी वो पेनिट्रेट हो जाएगा, यानी उस दीवार में घुस जाएगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो कोई भी ऑब्जेक्ट हो उसमें रेडियो वेव्स जो है वो पेनिट्रेट हो जाती हैं, यानी कि घुस जाती हैं। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। जबकि दूसरी जो वेव्स हैं इतनी जल्दी नहीं घुस पाती हैं। अभी आगे हम बात करेंगे इंफ्रारेड की, तो इंफ्रारेड जो होती हैं वो ऑब्जेक्ट में पेनिट्रेट नहीं हो पाती हैं। क्लियर है। और इसी के साथ में जो रेडियो वेव्स होती हैं वो लॉन्ग डिस्टेंस को भी ट्रैवल कर सकती हैं। तो रेडियो वेव्स की दो विशेषताएं हैं, पहला कि वो किसी भी ऑब्जेक्ट में पेनिट्रेट हो सकती हैं, दूसरा उसकी जो डिस्टेंस होती है वो लॉन्ग होती है, यानी लॉन्ग डिस्टेंस को ट्रैवल कर सकती हैं। और ये तीन किलो हर्ट्ज से लेकर के तीन सौ गीगा हर्ट्ज की रेंज में होती है। तो ये इतना क्लियर हो गया रेडियो वेव्स के बारे में। फिर आगे बात करते हैं रेडियो वेव्स कम्युनिकेशन कुछ पैरामीटर पर निर्भर करता है। अब रेडियो वेव कम्युनिकेशन जो है इसके लिए कुछ पैरामीटर्स हैं, जैसे उसकी वेव लेंथ क्या है, ट्रांसमिशन पावर क्या है, रिसीवर क्वालिटी क्या है, टाइप क्या है, एंटीना कैसा है, हाइट क्या है। तो इन सब पैरामीटर्स पर डिपेंड करता है। अगर इसमें से कुछ भी इधर उधर होगा तो वहां पर जो रेडियो वेव्स का कम्युनिकेशन है वो गड़बड़ हो सकता है या स्पीड कम मिल सकती है। बात समझ में आ गई, मतलब इन सब चीज़ों पर डिपेंड करता है। फिर बात करते हैं माइक्रोवेव्स की। तो जो माइक्रोवेव हैं ये भी जो है वो लो फ्रीक्वेंसी की कैटेगरी में ही आती हैं। माइक्रोवेव का वेव लेंथ वन मीटर से वन मिलीमीटर के भीतर आता है। इसमें फ्रीक्वेंसी वेरियस करती है, यानी 300 मेगाहर्ट्ज से 300 गीगाहर्ट्ज के भीतर फ्रीक्वेंसी माइक्रोवेव की रहती है। और भी एक चीज़ है जहां पर हम माइक्रोवेव्स का यूज करते हैं। माइक्रोवेव्स का यूज हम खाना पकाने के लिए भी करते हैं, ठीक है। जो इलेक्ट्रिक चूल्हे आजकल आ रहे हैं उसमें माइक्रोवेव्स का इस्तेमाल किया जाता है, आपने देखा भी होगा, सुना भी होगा, हो सकता है आपके घर में हो भी, ठीक है। तो ये माइक्रोवेव का इस्तेमाल होता है। इन्हें मुख्य रूप से लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये बहुत ही कम एक्सपेंसिव होती हैं। एक्सपेंसिव का मतलब ये है कि जो माइक्रोवेव हो गई या फिर रेडियो वेव्स हो गई तो इन्हें जो इनका जो ट्रांसमीटर और रिसीवर होता है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। क्योंकि अब ये तो आपको पता ही है कि इन्वायरमेंट में माइक्रोवेव हो या रेडियो वेव हो तो फ्री ऑफ कॉस्ट ही एक तरह से ट्रैवल होती है। हालांकि उसके लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो होता है वो उसका लाइसेंस लेना पड़ता है गवर्नमेंट से, वो अलग बात है, ठीक है। लेकिन फिर भी एक तरह से देखा जाए तो ये सब क्या है, एनवायरमेंट में एक तरह से फ्रीली मूव होती हैं। तो फिर इसमें रेडियो वेव, माइक्रोवेव और इंफ्रारेड में तो फिर यहाँ पर ये एक्सपेंसिव यानी महंगी और सस्ती होने का क्या मतलब है, तो सीधी सी बात है कि उनमें जो हार्डवेयर यूज होगा वो वहाँ पर इसकी बात की जा रही है, ठीक है, उसे रिसीव या ट्रांसमिट करने के लिए। फिर बात करते हैं इंफ्रारेड वेव की। इंफ्रारेड यहाँ पर एग्जाम्पल आपको बता देते हैं, समझ में आ जाएगा। इंफ्रारेड वेव का यूज किया जाता है टेलीविजन रिमोट कंट्रोल, जो आपके रिमोट कंट्रोल होते हैं वो इंफ्रारेड वेव्स पर काम करते हैं। मोबाइल डेटा शेयरिंग, सीसीटीवी वगैरह या मिसाइल गाइडेंस में इंफ्रारेड वेव्स का यूज़ किया जाता है। अब ये इंफ्रारेड वेव जो होती है इनकी स्पीड ज़्यादा भी होती है, ठीक है, रेडियो वेव माइक्रोवेव से ज़्यादा होती है। अभी हमने देखा था ना, तो रेडियो वेव्स जो इंफ्रारेड फ्रिक्वेंसी होती है ज़्यादा होती है। दूसरी चीज़ इसमें एक एक चीज़ ये होती है कि इनका जो सिग्नल होता है वो किसी भी ऑब्जेक्ट को पेनिट्रेट नहीं कर सकता। मतलब आप सोचें कि यहाँ पर इस रूम में बैठे हैं और ये दूसरा रूम है, यहाँ पर आपकी जो है वो टीवी लगी हुई है, ठीक है, एलईडी टीवी लगी है, और इस रूम से अगर आप रिमोट को यहाँ पर एक्सेस करेंगे, रिमोट से आप टीवी को कंट्रोल करेंगे तो नहीं होगा, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट को आसानी से पेनिट्रेट नहीं कर सकती, आपको पर्टिकुलर उसी रूम में बैठना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि इंफ्रारेड वेव का जो फोकस होता है वो लिमिटेड होता है, ठीक है, वो इधर उधर नहीं भागता, जबकि radio waves हैं तो वो इधर उधर भी जा सकती हैं, जबकि इंफ्रारेड वेव जो है वो इधर उधर नहीं जा सकती, फैल नहीं सकती। बात समझ में आ गई। चलिए, तो यहाँ पर आपको वेव्स के बारे में अच्छी तरीके से क्लियर हो गया होगा। फिर यहाँ पर वायर्ड और वायरलेस दोनों नेटवर्क के बीच में, यानी कि दोनों टाइप के जो नेटवर्क हैं, मीडियम है, उनके कंपैरिजन बताए गए हैं। तो जाहिर सी बात है कि वायर्ड जो है ये फास्ट होता है, ये स्लो होता है, ठीक है। और यहाँ पर इसका जो डिले टाइम होता है वो कम होता है वायर्ड का, जबकि इसका डिले टाइम ज़्यादा होता है। डिले टाइम का मतलब सीधी सी बात है कि अगर आपने कोई डेटा ट्रांसमिट किया तो वो कितनी देर में पहुँच रहा है, तो उसको बीच का जो लगने वाला टाइम होता है वो डिले टाइम होता है, ठीक है। तो अगर बात करें वायर्ड नेटवर्क की तो इसका डिले टाइम कम होता है, जबकि वायरलेस का डिले टाइम ज़्यादा होता है, ठीक है। मोर सिक्योर है और ये लेस सिक्योर है। Device must be hard wired, यानी इसमें वायर्ड होता है और इसका इंस्टॉलेशन जल्दी हो जाता है। ये लेस एक्सपेंसिव है, ये मोर एक्सपेंसिव है और इस तरह से यहाँ पर आप इसमें पढ़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। वायर्ड में यूज होता है हब और स्विच, ये नेटवर्किंग डिवाइस है, जबकि वायरलेस में यूज होता है राउटर्स और एक्सेस पॉइंट, ठीक है। इन सब चीज़ों का यूज किया जाता है। तो आई थिंक यहाँ पर आपको वायर्ड एंड वायरलेस मेथडोलॉजी के बारे में पूरा क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ये आपका पूरा टॉपिक कंप्लीट करवा दिया हमने, guided medium and unguided medium. अब अगली वीडियो में हम बात करेंगे the process flow of an IoT applications, और इसी के साथ में हम chapter 2 की जो एक्सरसाइज है इसे भी पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो अगली वीडियो में जो हमारा चैप्टर नंबर 2 है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो फिलहाल मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.